हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल azeem pharma पे, जहां पे आप पाते हैं दवाओं से संबंधित संपूर्ण जानकारी। जी हां दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Antihypertensive medicine ki pehchan kaise kare। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। पूरी जानकारी के लिए हमारे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं लोल। दोस्तों जो नाम है लोल, ये मेडिसिन का सफिक्स नाम है या मेडिसिन का लास्ट नाम है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में, जैसे कि metoprolol, atenolol, labetalol, carvedilol. दोस्तों ये सारी मेडिसिन के लास्ट में क्या आया है, लोल आया है, ठीक है। ये सारी मेडिसिन क्या होती है, एंटी हाइपरटेंसिव कैटेगरी की मेडिसिन होती हैं, जिसका उपयोग हाइपरटेंशन में करते हैं। और दोस्तों ये सारी medicine beta blocker medicine होती हैं, जिसका उपयोग हाइपरटेंशन में करते हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट मेडिसिन के बारे में। अगर किसी मेडिसिन के लास्ट में माइड या जाइड आए, ठीक है, तो दोस्तों ये मेडिसिन क्या होती हैं, एंटी हाइपरटेंसिव कैटेगरी की मेडिसिन होती हैं, जिसका उपयोग हाइपरटेंशन में करते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में, जैसे कि फ्रोसेमाइड, इंडेपामाइड, hydrochlorothiazide, ठीक है। ये मेडिसिन जो होती हैं इसका उपयोग हाइपरटेंशन में करते हैं। और दोस्तों ये सारी मेडिसिन क्या होती हैं, डायूरेटिक होती हैं, जो कि दोस्तों यूरिन के सिक्रेशन को बढ़ाती हैं, ठीक है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट मेडिसिन के बारे में, जोसिन। दोस्तों जो नाम है जोसिन, ये क्या है, मेडिसिन का सफिक्स नाम है, मेडिसिन का लास्ट नाम है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में, prazosin, terazosin, डॉक्साजोसिन। दोस्तों ये क्या हो गए, मेडिसिन के नाम हो गए, जिसके लास्ट में क्या आया है, जोसिन, जोसिन, जोसिन आया है, ठीक है। दोस्तों ये सारी मेडिसिन जो होती हैं एंटी हाइपरटेंसिव कैटेगरी की मेडिसिन होती हैं, जिसका उपयोग हाइपरटेंशन में करते हैं। और दोस्तों ये सारी मेडिसिन जो होती हैं अल्फा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर मेडिसिन होती हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट सफिक्स नेम के बारे में, प्रिल। दोस्तों जो नाम है प्रिल, ये मेडिसिन का सफिक्स नाम है, मेडिसिन का लास्ट नाम है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में, captopril, enalapril, lisinopril, perindopril, ramipril, fosinopril, quinapril. दोस्तों इन सभी मेडिसिन के लास्ट में क्या आया है, प्रिल आया है, ठीक है। ये सारी मेडिसिन क्या होती हैं, एंटी हाइपरटेंसिव कैटेगरी की मेडिसिन होती हैं, जिसका उपयोग हाइपरटेंशन में करते हैं। और दोस्तों ये मेडिसिन जो होती हैं एस इनहिबिटर होती हैं, ठीक है। दोस्तों हमने एक एग्जांपल लिया है, इस पे लिखा हुआ है रेमिप्रिल, इसके लास्ट में क्या आया है, प्रिल आया है। ये मेडिसिन क्या होती है, एंटी हाइपरटेंसिव कैटेगरी की मेडिसिन होती है, जिसका उपयोग हाइपरटेंशन में करते हैं।
वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट सफिक्स नेम के बारे में, डिपीन। दोस्तों जो नाम है डिपीन, ये मेडिसिन का सफिक्स नाम है, मेडिसिन का लास्ट नाम है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में, nifedipine, amlodipine, lacidipine, nitrendipine, benidipine. दोस्तों ये क्या होती हैं, एंटी हाइपरटेंसिव कैटेगरी की मेडिसिन होती हैं, जिसके लास्ट में क्या आया है, डिपीन आया है, ठीक है। इसका उपयोग हाइपरटेंशन में करते हैं। और दोस्तों ये सारी मेडिसिन जो होती हैं कैल्शियम चैनल ब्लॉकर होती हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट सफिक्स नेम के बारे में, सार्टन। दोस्तों जो नाम है सार्टन, ये मेडिसिन का लास्ट नाम है, मेडिसिन का सफिक्स नाम है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में, losartan, valsartan, telmisartan, irbesartan, candesartan. दोस्तों ये क्या हो गए, मेडिसिन के नाम हो गए जिसके लास्ट में सार्टन सार्टन आया है। ये सारी मेडिसिन जो होती हैं एंटी हाइपरटेंसिव कैटेगरी की मेडिसिन होती हैं, जिसका उपयोग हाइपरटेंशन में करते हैं। और दोस्तों ये सारी मेडिसिन क्या होती हैं, एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर मेडिसिन होती हैं। तो दोस्तों मुझे आशा है ये जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर आपको अच्छी लगी हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।